गाइस, rounded assistive touch कैसे अपने iPhone devices में enable करें जियां दोस्तों यहाँ पे especially बात करने वाले हैं iPhone 5S, 6 and 6 Plus वालों की कैसे जो हैं वो अपने iPhone device में इस तरीके की rounded assistive touch को enable कर सकते हैं जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख पार है कि मैं जो है कोई भी application को open करता हूँ यह 101% working है और साथ में इसके आप look check कर सकते हैं जो कि बिल्कुली हमें iPhone X की तरह देखने को मिल जाती है तो basically यहाँ पर आपको मैं सबसे पहले दिखाना चाहूँगा कि जो हमारा device है यह जो है simply एक iPhone 6 है सिर्फ और सिर्फ तो यहाँ पर आप चेक कर सकते है model name iPhone 6 and यहाँ पर software version जो हमारा 12.5.5 है software version कोई matter नहीं करता चाहें आपके पास 12.5.4 हो या फिर 12.5.2 भी है फिर भी चलेगा बात है यहाँ पर iPhone 6 में इस तरीके कि आप असिश्टी टीट को कैसे जो है आप इनेबल कर सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यदा cool लगती है यहाँ पर भी हमारे iPhone 6S में इस तरीके की rounded असिश्टी टीट देखने को नहीं मिल पा रही है तो गईसे जो आप से इनेबल कर सकते हैं बहुत ही इसली तरीके से चलिए गईस वीडियो शुरू करते हैं इस नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए होती है प्लीस आप अपने कॉमेंट्स हमें मेंशन कर दिया करें वीडियो के नीचे आपको डेफिनेटी उस टॉपिक पे वीडियो मिल जाएंगी आपको कोई भी एरर आती है आपके अपके डिवाइस में आप डाउन करता हूं तो यहांपे आइफ़ों एक्स का इस प्लस में यूज करने तो आपको यह उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगा आप जाके वाउच कर सकते हैं चली शूरू करते हैं सबसे पहले आपको इसको इसको इनेबल करने के लिए कर अधिकेशन का इसको इस्टॉल करें बहुत ही इसली प्रोसे से गाईस वीडियो का लिंक जो है मैं दिस्क्रिप्शन में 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 जिल्बिक करना है यहां पर आपको एक डाउट प्ले कर देता हूं बहुत से वीवर्स का मन में डाउट रहता है कि यार हम जो अपने आपने भी शॉटर वर्जन भी नहीं आता है, यह काफी जता जो है, ओल्ड सीरीज में आ चुके हैं, इन में आप यह आप यह आइफोन X की गैशर्ष यूज़ करें, यूज़ करें इसमें, यहाँ पे इवन बैंकिंग अप्लिकेशन भी वर्क नहीं करती है, तो अभी गाइस, मैं अपने आइफोन को इस तरीके से मोडिफिकेशन करके यूज़ करता रहता हूँ, ताकि यहाँ पे फीचर्स यूज़ करता हूँ, आइफोन X की तरह, बेसक हमारा सिर्फ आइफोन 6 ही है, चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले आपको चले जाना है, अपने CD अप्लिकेशन करना है, यहाँ पे आपके सामने इस तरीके का आजे तो इसमें आपने क्या टाइप करना है, मैं आपको बदाता हूँ, यह आपको आपने टाइप करना है, देख सकते हैं, यह आपको इस तरीके से आपने टाइप करना है, इस तरीके से आपने टाइप करना है, उसके बाद यहां पे ज़ो है यह डन हो जाएका कि सांग को dock यहां पर हमें आपको सिंप्लिच सो करना है इक डाना है यहां पर यहां पर आपके सामने dei चिंब्ट पर यहां पर इंस्टॉ can do aनिक मेरे में झाये को कुछ आपको इसको इंस्टॉल करने ना simply back चले जाएं and back जाने के बाद दोस्तों आपको simply settings में जाना है एक बार इसको apply करने के बाद settings में जाएं and यहाँ पे settings में जाने के बाद दोस्तों आपको journal पर tap on करें accessibility पर tap on करें and scroll down करके आँ यहाँ पर assistive touch find करें यह देख सकते हैं and यहाँ पर द जो है देखने को मिल जाएगा like iPhone X की तरह इस तरीके से guys आप जो इसको enable कर सकते हो I hope guys से वीडियो आपको पसंद आई होगी guys please share करें वीडियो को and अपने iPhone को modifications के सांथ guys तियार करें thanks watching guys मिलते है next video में